मैं Rupesh Kumar Mishra आप सभी का, आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके नन्हे मुन्ने प्यारे YouTube channel brainstorm Ed पर। सबसे पहले आप लोग क्या कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। जैसे मंदिर में घंटी बजाते हैं तो आशीर्वाद मिलता है, कहने का मतलब भगवान की कृपा होता है, वैसे यहाँ पे नोटिफिकेशन का दबा के रखेंगे तो जो भी अगला कंटेंट का वीडियो आएगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलेगा। इधर चैनल का कृपा होगा आप लोगों पे, जैसे मंदिर में भगवान का कृपा होता है लोगों पे, वैसे ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबा दें, सब्सक्राइब कर दें। स्क्रीन पे देखिए कैसे सब्सक्राइब करना है, ऐसे जो दिख रहा है ऐसे सब्सक्राइब करना है। स्क्रीन पे एकदम ऐसे जाके आपको चैनल पे जाके सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको जिस भी विषय का हेल्प चाहिए, सब पे काम हो रहा है, चाहे मैथ हो, केमिस्ट्री हो, जियोलॉजी हो, बॉटनी हो, बला वाला जो भी सब्जेक्ट है, सारे का मैंने कमेंट पढ़ा है और हर एक विषय पे टीम काम कर रही है। जो जिस विषय का लड़का है मैंने उसको बोला है, वो लोग पेपर सेट करके अरेंज कर रहा है। आप लोग बहुत जल्द वो क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवाया जाएगा, इसलिए आप लोग चैनल के साथ एकदम बने रहिए और चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर अपने फेलो या दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें ताकि उनको उनका बेनिफिट मिल सके। चलिए अब ध्यान देते हैं आगे, जो आज का मेरा टॉपिक क्या है। देखिए पहले जो वीडियो आया था उसमें क्या किए थे, पेपर थर्ड पार्ट का अभी बताया आपको, Physics Honours का क्वेश्चन 2021 में जो महत्वपूर्ण है, जो परीक्षा में पूछे जा सकते हैं ना। तो ये डिग्री थ्री का पेपर फाइव दे दिए, हम सिक्स दे दिए। डिग्री टू का पेपर थ्री और फोर था वो तो दे चुके हैं, नहीं तो आप जाके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा या वो पेपर फाइव का और सिक्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वो जाके आप लोग देख लीजिएगा। और डिग्री टू वाले का भी जो देखना है वीडियो पेपर थ्री एवं फोर का, वो जाके आप लोग चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज जो है सो डिग्री थ्री का पेपर सेवन का क्वेश्चन का हम जो है सो चर्चा करने जा रहे हैं। Guess question BSc physics honours part three examination, दो पेपर होता है Physics Honours में, मैथ में तो चार पेपर होता है, इसमें Physics Honours में आपको तीन पेपर होता है, जिसमें पाँच छः का मैंने बता दिया है। सातवां पेपर है परीक्षा के दृष्टिकोण से, ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसको थोड़ा गौर से देखिए। Lnmu ये ना Brainstorm Ed चैनल का नाम लिख दिया जो कुछ। Guess question BSc physics honours part three exam LNMU BSc। देखिए शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, फाइव मार्क्स का। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें जो है, ये लो आप लोगों को पहले मैं मैं पहले आप लोगों को क्वेश्चन उपलब्ध करवा देता हूं ताकि कम से कम आपको क्वेश्चन तो पता रहेगा, और जिस जिस क्वेश्चन का आंसर वाला बात है ना उस पर भी होगा धाम काम होगा, धीरे धीरे उस पर भी वीडियो बनेगा। पहले तो मैं क्वेश्चन देके मैं सोचा कि मैं सबसे पहले फ्री हो जाऊं, उसके बाद मैं आगे इसके सॉल्यूशन पर भी काम करूंगा। देखिए काफ़ी समय अभी भी एग्जाम का एक महीना लगेगा लगभग सॉल्यूशन शॉर्टकट में बताने में, उतना मैं आप लोगों को बता दूंगा ताकि परीक्षा आपका अच्छे से हो जाए और आप लोग एग्जामिनेशन में कैसे लिखना है। अब मैं बोर्ड पे भी बताऊंगा कैसे लिखना कैसे है, वो तो मैंने बता देता था मतलब सीधे वीडियो के माध्यम से बोल के मैं वो मैं बोर्ड पे आप लोग को बता दूंगा, ध्यान दीजिए आप लोग।
Discuss spontaneous emission and stimulated emission, ये कहाँ से आया? तो आप लोग उसमें देखेंगे आइंस्टाइन ए बी कोफिशिएंट का एक क्वेश्चन लॉन्ग टाइप में आता है, उसी में ये रहता है जुड़ा हुआ ज़्यादातर टाइम, तो ये आपको शॉर्ट क्वेश्चन एक हो गया, देख लीजिए इसको। सेकेंड है mention the different series of alkali spectra. Alkali spectra में ना formula R by M square minus R by N square, जो कुछ है आप लोग देख लीजिएगा, ऐसे तो आप लोग पढ़े ही होंगे। थर्ड है discuss in brief the different types of molecular spectra. चौथा है व्हाट इज स्टार्क इफेक्ट. भाई साहब या जो है मित्रगण वो लोग स्टार्क इफेक्ट को पढ़ लीजिएगा, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। So that first order Stark effect for hydrogen is zero या हाइड्रोजन एटम इज जीरो, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसलिए हम इसको तीन चार बार टिक कर देते हैं, आप लोग गौर से देख लीजिए, ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। पांचवा है what is Raman effect, explain its importance. इसके महत्वपूर्ण जो आ, मतलब एप्लीकेशन है आ, उसको दर्शाइए, इसके इंपॉर्टेंस को दर्शाइए, एप्लीकेशन को नहीं। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने फिर भी शॉर्ट क्वेश्चन में इसको रखा है, ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है। अब तो उसके बाद छठा है about thermionic emission, L S and L S या जे जे कपलिंग, इस दो में से एक पूछेगा, थर्मायोनिक इमिशन या एल एस जे जे कपलिंग में से, ठीक। सतमा है एक्सरे स्पेक्ट्रा या space quantization, Q U A N T I S A T I O N, T I S A T I O N quantization, X-ray spectra. X-ray के बारे में पता है 1895 में इसका खोज किया गया था, विलियम रोइंग रोएंटगन या रोएंटगन कुछ नाम है उसका, जो कुछ। तो ये आपको छह क्वेश्चन है जिसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये स्टार्क इफेक्ट है, चौथा और हल्का फुल्का थर्माइनिक इमिशन है। मैं रमन इफेक्ट को नहीं मान के चल रहा हूं, बाय द वे आप लोग पढ़ लीजिएगा रमन इफेक्ट के बारे में। रमन इफेक्ट सी वी रमन, इन्हीं को इन्हीं का नाम सी वी रमन है, और जो है सो 28 फरवरी को जो मनाया जाता है सो एक बेसिकली इन्हीं के नाम पे एक्चुअली है ना।
विज्ञान दिवस
तो आप लोग इसको गौर से देख लीजिए ये सारे क्वेश्चन को और इसको निश्चित रूप से पढ़ लीजिएगा। सॉल्यूशन भी मैं प्रोवाइड करवाऊंगा, और किसी भी विषय वाले छात्र, किसी भी ऑनर्स के, वो लोग उनको चिंता नहीं करना है, उनके लिए कंटेंट अपलोड किया जाएगा, बस आप लोग चैनल के साथ बने रहिए, ठीक है। इसको देख लीजिए क्वेश्चन क्या सब है इंपॉर्टेंट, देखिएगा गौर से। और हाँ एक बात समझ लीजिए, गेस पेपर से जो भी पढ़ रहे हैं मना कर रहे हैं आपके लिए, आप बाय the way आपका मर्जी, आप जाके छापिए, इससे आपको हमको कोई मतलब नहीं है। लेकिन हम आपको इतना कन्विंस कर रहे हैं कि गेस पेपर से अगर आप पढ़िएगा तो आपका सातों विद्यानाश, जो गेस पेपर से पढ़ेगा उसका सातों विद्यानाश। गेस पेपर से नहीं पढ़िएगा, इसका नोट्स बनाइएगा, मेहनत कीजिए, खुद से नोट्स बनाइए, बुक से पढ़िए, विकिपीडिया का हेल्प लीजिए, यूट्यूब का हेल्प लीजिए, बहुत सारा साधन है आपके पास में, बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जहाँ पर आपको एक, ठीक है एक जगह आपको पूरे कंटेंट नहीं मिलते हैं, लेकिन कुछ कुछ बहुत सारे मिल जाएंगे आपको। लेकिन जो गेस पेपर से पढ़ेगा उसका सातों विद्यानाश, बस याद रखिएगा, हम ये बात पहले बोल देते हैं। अब ध्यान दीजिए, आप ही के भलाई के लिए बोल रहे हैं। Describe with theory J J Thomson Method of measuring the ratio of charge to mass of electron, मतलब ई बाई एम। ये अपने लोग ना इलेवेंथ में शायद केमिस्ट्री में भी पढ़े थे ई बाई एम के बारे में, मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट सब में याद आ गया हमको थोड़ा थोड़ा, इसलिए हम बोल दिए। 1897 या कुछ में इसका मतलब डिस्कवरी किया गया था जे जे थॉम्सन के द्वारा। इसका value minus one point seven five eight eight, उसका कुछ वैल्यू होता है हम बता देते हैं, minus seven point five eight eight दस पावर एट कूलम्ब पर ग्राम शायद होता है, जो होता है अपना भगवान जाने, आप लोग जानिए। देखिए हम पहले लपेट के लिखते थे हैंड राइटिंग, तो कमेंट आया कि नहीं भैया थोड़ा आ, मतलब क्लियर करके अच्छा से लिखिए, मतलब कहने मतलब एक एक शब्द को तोड़ के, तो इसलिए हम कोशिश किए हैं जो ज़्यादा हम कर्सिव टाइप में नहीं लिखे उसको क्लियरली आप लोगों को जिससे समझ में आ जाए, वैसे हम पढ़ के इसलिए आप लोग को सुना देते हैं कि आप लोग समझ जाए कि ये प्रश्न ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है आपको, व्हाट इज जीमन इफेक्ट। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये जीमन इफेक्ट, ये पूछेगा ही परीक्षा में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, प्लीज़ इसको पढ़ लीजिएगा। उसके बाद है give the theory of anomalous Zeeman effect, ये पूछेगा जीमन इफेक्ट के बारे में पता होगा, अठारह सौ छियानवे के अठारह सौ संतानवे में इसका इन्वेंशन किया गया था। When a source of light producing line spectrum is placed in a very strong magnetic field, uh, the spectral line are split up into component doublet or triplets or even more complex arrangements. This is called uh, क्या है anomalous Zeeman effect में क्या देखिए, when a single source of light are produced into four or more lines when observed in observed या viewed in a direction perpendicular to that of magnetic field. ये सब ना इसमें है, इसका पता नहीं थ्योरी सब क्या है, अपना कहानी देखिएगा। अठारह सौ छियानवे अठारह सौ संतानवे में ये जीमन इफेक्ट का जो है सो पता नहीं ये जीमन ने किया था, ये ट्रिनिटी कॉलेज आयरलैंड में क्या हुआ था, डबलिन में जो स्टोरी है इसका तो स्टोरी भी हम उस टाइम पढ़े थे सारा, देख लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछेगा परीक्षा पेपर सेवन में। थर्ड है deduce Pauli's exclusion principle and explain its physical significance. Pauli exclusion principle पढ़े थे ना एलेवेंथ में, ये पार्ट थ्री में शॉर्ट क्वेश्चन में भी है, एलेवेंथ में पढ़े थे कि no two electrons in an atom can exist in the same quantum state with same spin, नहीं पॉसिबल है, पॉसिबल है स्पिन प्लस हाफ और minus half, so that the net spin becomes zero. Clear? ऐसे नहीं होगा, क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज, दोनों क्लॉकवाइज नहीं होगा, दोनों एंटी क्लॉकवाइज नहीं होगा, ठीक है, समझ गए ना। खाली आप लोग कोलैबोरेशन दीजिए ना, कोऑपरेट कीजिए ना, आपको सारा क्वेश्चन दे रहा हूँ, यही रहेगा इसमें से सरकार 95% इसी में से रहेगा, देख लीजिएगा, ठीक है। शॉर्ट नोट्स मैंने दिया, इस बार देखिएगा शॉर्ट नोट्स पूछेगा, क्योंकि पिछले बार शॉर्ट नोट्स नहीं पूछा गया था, इस बार शॉर्ट नोट्स से पूछेगा। स्टर्न गिरलैक एक्सपेरिमेंट पढ़े होंगे आप लोग शायद, देख लीजिए। सेकेंड है स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन, ये क्वेश्चन बोलेंगे कहां से आ गया, ये देख लीजिएगा आपको शायद क्वेश्चन में भी पूछा गया आज से पाँच छह साल पहले। थर्ड है पैशन बैक इफेक्ट, जो लॉन्ग में पूछा गया था पिछले साल, उसी को मैंने शॉर्ट नोट्स में बना दिया, ये काफी महत्वपूर्ण है। और ये प्योर रोटेशनल स्पेक्ट्रा, जैसे rotational spectra, vibrational spectra, ETC वगैरह जो है, ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, लेकिन गेस पेपर नहीं पढ़िएगा नहीं तो सातों विद्यानाश। नोट कर लीजिए इस क्वेश्चन को, सारे का आंसर प्रोवाइड करवाया जाएगा और किसी भी विषय वाले को चिंता नहीं करना है, मैंने बोल दिया ना एक बार, हर एक का कंटेंट आपको मिलेगा।
सेवन का ग्रुप बी, पेपर सेवन का ग्रुप ए तो हम देख लिए, और सातों विद्या नाश वाला बात बोले, इसमें विद्या आपका नाश नहीं होगा, ठीक है ना, आप खाली पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। हम गेस पेपर से पढ़ते हैं इसलिए बोले आपको विद्या नाश हो जाएगा। बुक का यूज कीजिए, जितना भी सारा बुक है, सत्यप्रकाश का है, जे बी राजन का है, किटल का है, क्लासिक में बी डी मिश्र का बोले थे, उसके बाद एस चंद का बोले थे, एच सी वर्मा, बहुत सारे बुक हैं आप जो मन हो पढ़ सकते हैं। और इसके साथ साथ मेरी तरफ से जो कोलेबोरेशन होगा आप लोग के लिए मैं हमेशा करूँगा, चाहे वो यूनिवर्सिटी के किसी अथॉरिटी से बात करना हो, आपके आपके आप तक मैं किसी तरह का संदेश पहुंचा सकूं, आप लोग बताइएगा, ज़रूर मैं उनसे बात करूंगा और पूछूंगा, ताकि आप लोग किसी भी चीज़ से वंचित ना रखें। खैर ये तो साइड से बात होगी, अभी पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं, बाद में इसका चर्चा करेंगे। देखिए group B, outline the theory of rotation vibration spectra of diatomic molecules, what will be the effect of the presence of isotopes on the spectra। देखिए क्वेश्चन गौर से, पूरा एकदम पढ़ पढ़ के इसलिए सुना देते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। ये नहीं बोलिएगा कि भैया जो हमको ये मतलब आपका हैंडराइटिंग थोड़ा ज़्यादा लपेटा हुआ है, इसलिए मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। क्या करें, हो जाता है थोड़ा। सेकेंड है व्हाट इज रमन इफेक्ट. अभी आप बोलेंगे रमन इफेक्ट तो आप शॉर्ट में भी दिए, इसीलिए बोले थे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है शॉर्ट में, ये लॉन्ग में पूछेगा। लॉन्ग में नहीं पूछा तो शॉर्ट में पूछेगा, लेकिन नहीं ये लॉन्ग में पूछबे करेगा, शॉर्ट में नहीं पूछेगा। How is Raman effect explained on the basis of quantum theory, ये मेरा सेकेंड क्वेश्चन हो गया, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। थर्ड है discuss with suitable diagram the principle, मतलब सिद्धांत, कंस्ट्रक्शन, रचना, वर्किंग, कार्य ऑफ रूबी लेजर। रूबी, रूबिया मर्द फिल्म वाला रूबी लेजर, रूबी आ गया यहाँ पे, मर्द फिल्म देखे होंगे अमिताभ बच्चन का, तो वही वाला रूबिया है, उसमें देखेंगे उस लड़की का नाम रहता है हीरोइन का रूबी, तो वही रूबिया आ गई यहाँ पे, ठीक है ना, <laughs> रूबिया नहीं है दूसरा रूबिया, मजाक किए हम। तो उसके बाद आपको शॉर्ट नोट्स है, Stokes and anti Stokes lines पढ़े होंगे आप लोग रमन इफेक्ट वाले चैप्टर में ही, एस चंद में पढ़िएगा। सेकेंड है सिलेक्शन रूल्स। थर्ड है हीलियम, जो लेजर का किस किस चीज़ में यूज होता है, मेडिसिन में, कम्युनिकेशन में, उसके बाद आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, उसके बाद एक क्या बोलते हैं उसको, मतलब ये इंडस्ट्री में, ईटीसी जो कुछ है। अभी खैर उसका चर्चा हमको नहीं करना, इसमें आपको लेजर के बारे में पूछेगा, the principal construction working of ruby laser, H E N E laser, Stokes and anti Stokes lines, selection rules. सारे क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग कृपया पढ़ लीजिए इस सारे को और आराम से कंप्लीट कर लीजिए। एग्जामिनेशन में यही क्वेश्चन प्रश्न पूछे जाएंगे, देखिएगा आपको तीनों क्वेश्चन यही रहेगा, हंड्रेड परसेंट हम बोल रहे हैं इस क्वेश्चन का। ग्रुप बी में देखिएगा आप तीनों का तीनों यही क्वेश्चन रहेगा। शॉर्ट नोट्स के बारे में तो नहीं हम कंफर्म है, लेकिन ये रहेगा आपको लॉन्ग टाइप में तीनों का तीनों यही, एकदम 99.9% श्योर है, मतलब 100% आप कह सकते हैं, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिए और फिर से एक बार कहूँगा कि चैनल को, ठीक है, धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में और देखते हैं अगला वीडियो आएगा आप लोगों को। देखिए मैं आप लोगों को ना जीएस के बारे में भी मैं बताने वाला हूँ, जनरल और इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के बारे में, जिसमें आप लोग अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, अच्छा मार्क्स ले सकते हैं, ला सकते हैं, कैसे उसका तरीका है, कितना क्वेश्चन पढ़ना है, कितना क्वेश्चन याद करना है इस परीक्षा के दृष्टिकोण से lnmu में। अब आगे का तो जो है इस हिसाब से आपको 80 प्लस मार्क्स आ जाए, मैं सारा आपको बताऊंगा। आप लोग जो है सो जुड़ जाइएगा चैनल के साथ, मैं उसका भी वीडियो अपलोड करूंगा, ठीक है ना।